हेलो दोस्तों, welcome back to A one Times. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 24 जुलाई रीट 2022 first shift science question paper के बारे में, जो कि ना ही ज़्यादा टफ था और ना ही ज़्यादा इजी था। जिसने अच्छी खासी तैयारी की होगी उसका आसानी से हो जाएगा। तो चलिए बात करते हैं क्वेश्चंस के बारे में। उसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्न में से रबी की फसल है, तो उसका आंसर था गेहूँ। एक क्वेश्चन था जीवाश्म ईंधन के बारे में, उसमें पूछा गया था कि जीवाश्म ईंधन ऊर्जा का स्रोत है, उसका आंसर होगा अनवीनीकरणीय स्रोत। और आपको पता ही होगा नवीनीकरणीय और अनवीनीकरणीय स्रोत क्या होते हैं। नवीनीकरणीय स्रोत होते हैं जो जिनका हम उपयोग करने के बाद में उनको दोबारा से बना सकते हैं और यूज कर सकते हैं, उनको दोबारा से उपयोग किया जा सकता है। अनवीनीकरणीय स्रोत वो होते हैं जिनको एक बार हमने उपयोग कर लिया तो फिर वो ख़त्म हो जाएंगे, हम उनको ना ही दोबारा बना सकते हैं ना ही दोबारा उपयोग कर सकते हैं। जैसे पेट्रोल, डीजल, ये ऐसे स्रोत है जिनको हम एक बार उपयोग करने के बाद में जब ये फिर ख़त्म हो जाएंगे तो हम ना तो इनको दोबारा बना सकते हैं ना ही उपयोग कर सकते हैं। एक क्वेश्चन पूछा गया था थर्मोप्लास्टिक के बारे में, उसमें पूछा गया था कि थर्मोप्लास्टिक का उदाहरण है, तो उसका एग्जाम्पल है, उसका आंसर होगा पॉलीथीन। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि अक्षय प्राकृतिक संसाधन कौन सा है। अक्षय का मतलब होता है जिसका कोई क्षय नहीं होता, उसका आंसर है सूर्य। सूर्य जो है कि एक अनलिमिटेड पावर सोर्स है, उसके पास इतनी एनर्जी है कि वो कभी ख़त्म ही नहीं होगी। नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा गया था विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है, इसका आंसर होगा स्कर्वी। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि शेर की दहाड़ होती है, तो इसका आंसर होगा अधिक प्रबलता व कम तारत्व वाली होती है। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि असंक्रामक रोग कौन सा है, उसका आंसर होगा कैंसर। और जो बाकी तीन ऑप्शन दिए गए थे वो तीनों लोग तीनों रोग वायरस जनित थे, तो नॉर्मली जो वायरस से जो भी रोग होते हैं वो संक्रामक रोग होते हैं। अब आपको पता ही होगा संक्रामक और असंक्रामक रोग क्या। संक्रामक रोग वो होते हैं जो एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में स्पर्श करने या फिर उसके कुछ भी जैसे उसके कपड़े या उसका जूठा खाना खाने से फैल सकते हैं। असंक्रामक रोग ऐसे किसी दूसरे रोगी व्यक्ति को टच करने या उसकी चीज़ें इस्तेमाल करने से नहीं फैलते, तो उसका आंसर है कैंसर। एक क्वेश्चन था विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का उदाहरण है, तो इसका आंसर होगा विद्युत घंटी। एक क्वेश्चन पूछा गया था सूखे डंडों में से अनाज अलग करने की विधि है, इसका आंसर था थ्रेसिंग। एक क्वेश्चन था ग्रहों के बारे में, उसमें पूछा गया था कि सौर मंडल का सबसे कम सघन ग्रह कौन सा है, इसका आंसर होगा शनि। सौर मंडल का सबसे कम सघन ग्रह शनि है। इसके बारे में कहा जाता है कि इसका जल, इसका घनत्व जो है जल के घनत्व से भी कम होता है।
एक क्वेश्चन था, पार्श्व दर्पण में प्रतिबिंब बनता है, यह सीधा एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा सीधा आभासी छोटा प्रतिबिंब बनता है। एक क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्न में से प्राकृतिक रंजक कौन सा है, उसका आंसर है लिटमस पत्र। एक क्वेश्चन था, सगर्भता तकनीक विरोधी कानून कब बना, इसका होगा 1971 यानी 1971 में। एक क्वेश्चन था, मैग्नीशियम फॉस्फेट का सूत्र क्या है, तो उसका सही सूत्र है M G three bracket P O four bracket two. एक क्वेश्चन था, गंगा परियोजना का प्रथम चरण कब शुरू किया गया, तो इसका आंसर होगा 1985 यानी 1985 में। एक क्वेश्चन पूछा गया था, सहेली गोली का निर्माण कहाँ किया गया। अब आपको पता होगा सहेली गोली जो है एक गर्भ निरोधक गोली है जिसे भारत में बनाया गया और कहाँ पर बनाया गया, इसे लखनऊ में बनाया। क्वेश्चन में सिर्फ इतना ही पूछा गया था कि कहाँ बनाया गया है, और जब इसकी संस्था का नाम पूछा जाए तो वो उसका नाम है सी डी आर आई। एक क्वेश्चन था सुजाक रोग के बारे में। सुजाक रोग और गोनेरिया रोग दोनों एक ही के नाम है। यह एक बैक्टीरिया से होने वाला रोग है और यह एक एस टी डी रोग है या एस टी डी है। अब एस टी डी क्या होता है? एस टी डी होता है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज़ यानी यौन संचारित रोग। तो यह एक बैक्टीरिया से होता है और इसके बैक्टीरिया का नाम है निसेरिया गोनेरिया। एक क्वेश्चन पूछा गया था, चम्मच के एक सिरे को गर्म करने पर उसके दूसरे सिरे को, उसका दूसरा सिरा गर्म होने का क्या कारण है, तो इसका आंसर होगा ऊष्मा की चालन विधि की वजह से। एक क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से एक परमाणु गैस है, तो इसका आंसर होगा ऑर्गन गैस। एक क्वेश्चन पूछा गया था पेंडुलम के आवर्तकाल के बारे में, तो उसमें क्वेश्चन था कि एक पेंडुलम है जो इतने दोलन इतने सेकंड या इतने टाइम में करता है, तो उसका आवर्तकाल कितना होगा। अभी उसकी एग्जैक्ट वैल्यू क्वेश्चन की मेरे को याद नहीं है, इस वजह से मैं एग्जैक्ट वैल्यू नहीं बता रहा, लेकिन आप उसको इजीली कर सकते थे अगर आपको फॉर्मूला पता होगा। आपको उसमें करना क्या था, आपको उसको सिंपली वो फॉर्मूला यूज़ करना था, उससे आपका आसानी से आंसर आ जाता। और वो फॉर्मूला था दोलनों में लगा समय बटे दोलनों की संख्या। तो उसमें आपको क्या करना था, जो जिस टाइम दिया गया था उसको ऊपर रखना था और जो जितने दोलन वो कर रहा था उसका भाग दे देना था, और जो आंसर आएगा उसका आवर्तकाल हो जाएगा। तो ये हो गया टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन, और आपके आए थे शायद ट्वेंटी फाइव। तो अब आप देख लीजिए इनमें से आपके कितने क्वेश्चन सही है, इससे आपको पता अंदाज़ा लग जाएगा कि आपका कितना पेपर कैसा क्या हुआ है। और भी बाकी सब्जेक्ट्स के पेपर देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।